हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं class 12 का english और आज हम पढ़ने जा रहे हैं 2.1 poem song of the open road. जी हाँ दोस्तों, बड़ी ही मज़ेदार, ज़बरदस्त, इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल poem है। आज इसका appreciation भी हम करेंगे। एग्जाम में 4 मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है और एक ज़बरदस्त और आसान सी poem है, बहुत मीनिंगफुल है, ज़िंदगी में उतारने लायक बहुत कुछ है इस poem में। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहाँ आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की तो कुल मिलाकर के 4 मार्क्स के लिए आपको पूछा जाएगा और यहाँ पर 2 मार्क्स जो होंगे वो थीम और लैंग्वेज फीचर के होंगे। 1 marks is for explanation and presentation of the poem और इसके अलावा 1 marks will be for personal opinion and evaluation. इस प्रकार से 4 मार्क के लिए appreciation जो है वो पूछा जाता है। दोस्तों, appreciation होता क्या है तो याद रखिए, एनालाइज करना है आपको और अपना ओपिनियन देना है on the piece of literature, यानी poem के बारे में आपको अपना खुद का मत, स्वमत जैसे कहते हैं हम, जिसे पर्सनल ओपिनियन कहते हैं, वो आपको यहाँ पर एनालाइज करने के बाद देना है। दोस्तों चलिए poem को बारीकी से समझ लेते हैं। दोस्तों poem जो है ये walt whitman ने लिखी है और बेहद ही इंस्पिरेशनल और ज़बरदस्त ये poem है। ये एक walt whitman जो भाई साहब थे हमारे, ये जर्नलिस्ट थे, टीचर थे by trade and he was famous essayist and poet. उन्होंने कई मॉडर्न पोएट्री के ज़बरदस्त से लेख लिखे हैं। He was born on Long Island and grew up in New York. He died at the age of 72 suffering from debilitating stroke. His poems and essays are global. दोस्तों इस poem की खासियत यह है कि यहाँ पर कोई राइम स्कीम नहीं है, कुछ राइमिंग वर्ड्स वगैरह नहीं है और ऐसी पोएम्स को हम फ्री वर्स कहते हैं जिसमें राइम स्कीम नहीं होती है। और इसमें जो हमारे पोएट हैं वो स्पीकर की तरह हमें डिस्क्राइब कर रहे हैं एक जर्नी, एक ट्रिप के बारे में जो वो शुरू करने वाले हैं। दोस्तों he describes himself as being healthy and free. वो एक संदेश दे रहे हैं कि मैं एक नई जर्नी की शुरुआत कर रहा हूं और मैं अपने आप को हेल्दी और फ्री महसूस कर रहा हूं, क्योंकि जिंदगी का कंट्रोल जो है वो पूरा अपने हाथ में होना जरूरी है। वो कहते हैं he realizes that he is the only person who is in complete control of his life. तो कहीं ना कहीं यही जिंदगी का सच भी है कि आपको खुद ही खुद का ख्याल रखना है। हेल्दी और फ्री रह करके जब आप एक नई जर्नी की शुरुआत करते हैं तो याद रखिए आप कंप्लीटली अपने लाइफ के कंट्रोल में होते हैं। He chooses his own destiny. वो कहते हैं कि मैं खुद चुनता हूं कि मुझे कहां जाना है, किस रास्ते को चुनना है। He says he doesn't want any good luck wishes as he is his own good fortune. उसे कोई गुड लक की जरूरत नहीं है, कोई गुड विशेस की जरूरत नहीं, क्योंकि वो खुद ही खुद के लिए गुड लक है। He says there is nothing that he lacks. He will reach his destination on his own and the earth will provide him with necessity. तो कहीं ना कहीं उन्हें खुद पर भरोसा है। वो संदेश भी यही दे रहे हैं कि आप सभी को खुद पर भरोसा होना चाहिए।
और इसीलिए आप अपनी मंजिल को ज़रूर पा लेंगे। और ये दुनिया, ये प्रकृति, ये समाज, ये सोसाइटी, ये जो प्रकृति है, ये जो यूनिवर्स है, यही इसका ख्याल भी रखेगा, आपको अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुंचा देगा। He says that the road he is taking will have imperfections and burdens. उतार चढ़ाव जिंदगी में ज़रूर आएंगे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आएंगी, बहुत सारी मुसीबतें भी आएंगी, but he won't worry, rather take those burdens and deal with it as they arise. जैसे जैसे आएंगे वैसे वैसे उनका सामना करते हुए आगे बढ़ जाना है। चलिए एक एक लाइन को समझते हैं। सबसे पहले, afoot and light hearted I take to the open road, healthy free the world before me, the long brown path before me, leading wherever I choose. यहाँ पर एनालिसिस uh, बड़ा ही सिंपल सा है। जो पोएट है हमारे कह रहे हैं कि मैं एक नए जर्नी की शुरुआत कर रहा हूं, एक ओपन रोड पर अपने पैरों तले, मतलब ऑन फुट मैं चल रहा हूं। सेकेंडली वो कह रहे हैं कि वो हेल्दी और फ्री है। Yes, he is healthy, free, और he is open to experience and recognizes that he has all the control of his journey. यानी वो पहचान रहे हैं, वो जान रहे हैं कि यार पाथ मेरे सामने जो है वो लॉन्ग तो है, मगर मैं कंट्रोल में हूं, जहां चाहूं वहां जा सकता हूं। आगे के पैराग्राफ में वो कहते हैं, henceforth I ask not good fortune, मतलब अब से मुझे किसी के गुड लक और गुड विशेस की जरूरत नहीं है। I myself am good fortune, मैं खुद ही एक गुड फॉर्च्यून हूं और मैं खुद ही अपने गुड लक का जिम्मेदार हूं। He will not cry or hesitate, वो कहते हैं, to do what he wants. Henceforth I whimper no more, postpone no more, need nothing. इसका मतलब होता है कि मैं अब रोऊंगा नहीं, मैं किसी से मांगूंगा नहीं, मैं अब पोस्टपोन नहीं करूंगा, बाद में बाद में टालूंगा नहीं चीज़ों को, मैं खुद अपनी जिद से अपनी चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा। I need nothing. जी हाँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद से अब जो चीज़ें हैं वो करना कर सकता हूँ। मैं रोऊंगा नहीं, मैं चीज़ों को आज नहीं कल नहीं टालूंगा नहीं, मैं जो है कंप्लेंट्स के बिना, क्वेश्चंस के बिना, डाउट्स के बिना, रिस्ट्रिक्शंस अपने आप पे डाले बिना आगे बढ़ता रहूंगा। यही लेखक जो हमारे पोएट हैं Walt Whitman ये कह रहे हैं। दोस्तों, done with indoor complaints, libraries, querulous criticisms, strong and content, I travel the open road. मैंने इस जर्नी की शुरुआत कर दी है और अब मैं रुकने वाला नहीं हूं। क्वेरलस का मतलब यहां पर दोस्तों कंप्लेन करना होता है और इरिटेट हो जाना होता है, जो कि लेखक कह रहे हैं कि अब मैं नहीं रहूंगा ऐसा, मैं इरिटेट नहीं होऊंगा, मैं प्रॉब्लम्स के रिलेटेड कंप्लेन नहीं करूंगा। कई लोगों की आदत होती है वो कंप्लेन करते रहते हैं कि मेरे हालात ऐसे थे, मेरे हालात वैसे थे, लेकिन लेखक कहते हैं कि, पोएट हमारे कहते हैं कि भाई ऐसा नहीं है, मैं अब अपनी जिम्मेदारी खुद उठाता हूं और मैं ऐसा अब वापस से नहीं करूंगा। आगे बढ़ते हैं poem की ओर। तो poem अगले स्टैंजा में कहती है, the earth that is sufficient I do not want the constellations any nearer. I know they are very well where they are. I know they suffice for those who belong to them. यहाँ हमारे पोएट जो हैं वो कहते हैं, स्पीकर जो हैं हमारे पोएट, वो कहते हैं कि दूसरों से मैं अलग होना चाहता हूँ, मैं ठीक हूँ, अकेला ही ठीक हूँ, और मेरे पास जो है वो मेरी ज़मीन है, मेरा ये यूनिवर्स है, और यही मेरा ख्याल रखने के लिए सफिशिएंट है। He doesn't want something which is too far for him. ऐसी चीज़ें नहीं चाहिए जो काफ़ी दूर हैं और जो अनदेखी लग रही हैं। कॉन्स्टिलेशंस का मतलब ही होता है इन दिस कॉन्टेक्स्ट फेट और डेस्टिनी, जो नसीब में होगा वो मिलेगा। इन्फ्लुएंशियल ग्रुप्स ऑफ पीपल जो होते हैं वो कई बार ऐसा करते हैं और आपसे चीज़ों को छीन लेते हैं। He says he is aware of what is where and is at the right place. लेखक हमारे जो हैं walt whitman, हमारे पोएट जो हैं, वो कहते हैं कि यार जिस जिस चीज़ के लिए मैं बना रहूँगा वो ज़रूर मुझे मिलेगी, और मुझे यकीन है कि यार जो जहाँ पर है वो उसकी सही जगह पर है। And he is satisfied and contented what others have as he thinks that they deserve it. यहाँ पर पोएट बहुत ही ज़बरदस्त बात कह रहे हैं कि यार किसी से जलने की भी आवश्यकता नहीं है, किसी से एगनी रखने की भी यहाँ पर कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जिसके पास जो चीज़ें हैं वो वो शायद डिजर्व भी करते हैं, और इसीलिए उनसे इन्फ्लुएंशियल लोगों से जल कर भी कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। जो आपके नसीब में है आपको मिलेगा, जो आपके डेस्टिनी में है, जो आपके फेट में है वो आपको ज़रूर मिलेगा और आप उसे हासिल कर ही लेंगे। दोस्तों खुश रहने की एक ही कला है, the art of being happy is to be satisfied with what you have. जो आपके पास है उसमें आप खुश रहिए और ज़बरदस्त तरीके से आप ज़िंदगी में सफलता हासिल करेंगे। I swear it is impossible for me to get rid of them in return. यहाँ पर लेखक यही कहते हैं कि you are worth it, you deserve it. जो आपके पास है वो ज़रूर आपको डिजर्व करता है और इसीलिए आपके पास है। Happy people focus on what they have, unhappy people focus on what's missing. तो आप अनहैप्पी मत रहिए, आपके पास जो है उसी से खुशियां मनाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इस poem की बात करूं मैं डिटेल में तो यार song of the open road जो है ये एक बड़ा सा संग्रह है पोएम्स का, लीव्स ऑफ ग्रास नाम का, जिसमें अमेरिकन पोएट Walt whitman जो हैं उन्होंने ही ये song of the open road की पूरी लिखावट की है और ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने इंस्पायर करने की कोशिश की है कि ज़िंदगी में खुद के काम की खुद जिम्मेदारी लीजिए। इंस्पायर करने की कोशिश की है उन्होंने, मोटिवेट करने की कोशिश की है कि यार अनहैप्पी मत रहिए, हैप्पीनेस ढूंढिए जो आपके पास है उसमें खुश रह करके। थीम ऑफ द poem की बात करें तो आज़ादी, फ्रीडम, रिलैक्सेशन, मोबिलिटी, मूवमेंट, एक जगह से दूसरी जगह चलना और जर्नी ऑफ लाइफ को समझना, यही इस poem का मेन थीम माना जाता है कि यार ये poem जो है ना ये सॉल्यूशंस बताती है, ये सॉल्यूशंस बताती है और कहीं ना कहीं बहुत अच्छी तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से वो हमें समझाती है कि यार कैसे हमें आगे बढ़ना है। दोस्तों इस poem के माध्यम से जो आखिरी स्टैंजा था उसमें भी पोएट जो है वो एडमिट करते हैं that he is not free from problems और बर्डन। सभी को प्रॉब्लम्स हैं, बर्डन्स हैं, but instead of being upset he relishes, enjoys them. He admits that every path has problems and one can not get rid of it. यानी जो मैंने आपको लास्ट स्टैंजा बताया था यहाँ पर, ये आखिरी जो स्टैंजा था ये जहाँ पर उसने कहा कि carry my old delicious burdens, I carry them, men and women, हर कोई इसको कैरी करता है, I carry them with me, I am filled with them and I will fill them in return. यानी कहीं ना कहीं जर्नी में आपको कई उतार चढ़ाव फेस करने पड़ते हैं, मेन हो वुमेन हो, आप किसी भी जाति धर्म भेद के हों, सभी को तो प्रॉब्लम्स फेस करने ही पड़ते हैं। He says the burden and problems fill me and I enjoy and tackle them and fill them in return. कहीं ना कहीं इन मुसीबतों से ही जीने का मज़ा आता है, इन मुसीबतों से ही जीने का आनंद आता है और ज़िंदगी संवरती है। इसी से हम सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो इन रिटर्न भी अगर ये हमें मिले तो फिर भी हमें इसका आनंद उठाना ही है। तो इस प्रकार से ये poem काफ़ी इंस्पिरेशनल है, मोटिवेशनल है, फ्रीडम, मोबिलिटी और जर्नी ऑफ लाइफ की बात करती है। पोएटिक स्टाइल की बात करें तो दोस्तों ये एक फ्री वर्स है कंसिस्टिंग ऑफ फोर स्टैंजाज, जहां पर पर्सनल प्रोनाउंस का जो है उपयोग किया गया है। दोस्तों लैंग्वेज एंड पोएटिक डिवाइसेस की बात करें तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आपको समझना है कि यहाँ आर्टिस्टिक लैंग्वेज यूज की गई है, इजीली अंडरस्टूड है ये, और यहाँ पर कुछ figure of speech की अगर मैं बात करूँ तो वो भी यूज़ किए गए हैं, और रिपीटेशन, मेटाफर, पैराडॉक्स, इन्वर्जन और नो राइमिंग स्कीम जो है वो नजर आता है। रिपीटेशन क्या है? तो repetition is when a single word और a group of words is repeated for effect. तो कई ऐसे हैं यहाँ पर रिपीटेटिव वर्ड्स। इसके अलावा अब मेटाफर की बात करें तो ये एक ऐसा figure of speech है that describes an object और action in a way that isn't literally true but helps explain an idea और मेक अ कंपैरिजन। तो कंपैरिजन भी यहाँ पर किया गया है जिंदगी का, और इसीलिए मेटाफर भी यहाँ पर दिखाई देता है। अब paradox is a figure of speech in which a statement appears to contradict itself. और आखिर में इन्वर्जन की बात करें तो inversion happens when we reverse the normal word order of a structure, most commonly the subject, verb और word order. तो इस तरह से इन्वर्जन का भी figure of speech का यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। स्पेशल फीचर्स की बात करें तो the word road is symbolic. यहाँ पर जो song of open road कह रहे हैं ना, तो यहाँ पर सिंबल है रोड किसका, तो it is compared with human life, it is the sign of mobility, यानी जिंदगी का ही ये जो रास्ता है वो बड़ा ही सिंबॉलिक है और इसका ही कंपैरिजन ह्यूमन लाइफ के साथ किया गया है कि हमेशा चलते रहना चाहिए, निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। आप भी जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं ये कोई अंत नहीं है, ये कोई एंड नहीं है, यहाँ से ही आपकी लाइफ को एक नई दिशा मिलने वाली है। आप कुछ सीखेंगे, यहाँ से जो भी रिजल्ट्स आप लाएंगे उसके बाद आपकी नई जर्नी की शुरुआत होगी, एक नया मुकाम आप हासिल करेंगे, नए करियर को आप बिल्ड करना शुरू करेंगे। उसी प्रकार से ये भी ह्यूमन लाइफ की ही एक poem बताई गई है। मैसेज और वैल्यू मॉरल्स की बात करूं तो we must believe in our strengths ये एक सबसे बड़ा संदेश है कि आपको अपनी काबिलियत पर भरोसा होना चाहिए, अपनी स्ट्रेंथ पर आपको बिलीव करना चाहिए। मैसेज वैल्यू मॉरल्स की बात करें तो freedom is the real life. आप अपने आप को बंधनों से मुक्त कर दीजिए, रेस्ट्रिक्शन से मुक्त कर दीजिए। लाइफ डायनामिक है, उसे ऑनेस्टली जीना सीख लीजिए। अगर आप चोरी से मन में छल कपट रख के जिएंगे तो आप कभी सफलता हासिल नहीं करेंगे। तो आपको ऑनेस्टली डायनामिक लाइफ को जीते रहना है। दोस्तों अपने ओन ओपिनियन की बात करें तो appreciation में ओन ओपिनियन बहुत ज़रूरी होता है और यहाँ पर एक साधारण सा ओन ओपिनियन मैंने लिखा है, I think we should not depend on luck. किसी को भी लक पे भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर कोई एक क्रिएटर है अपनी खुद की ज़िंदगी का। आपके हाथों में कमान है आपकी ज़िंदगी की, आपको उसे आगे लेकर जाना है और अपना करियर, अपनी लाइफ, अपनी ज़िंदगी को खुद संवारना है। We must face different problems in the journey of life. Life is not easy, यही है ओन ओपिनियन में आपको लिखना। इस तरह से आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से आंसर को प्रेजेंट कर पाएंगे, appreciation लिख पाएंगे। उम्मीद करता हूं song of the open road Walt Whitman की ये ज़बरदस्त सी poem आपको इंस्पायर कर पाएगी और आप ज़िंदगी में कुछ नया मुकाम हासिल कर पाएंगे। दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे। इस poem के जो नोट्स हैं रिलेटेड वो आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, नाम है स्काई एजुकेशन ऑफिशियल। मिलेंगे फिर एक बार, चलिए दोस्तों कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.